स्वास्थ और सौंदरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को प्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थ और सौंदरी नमस्कार दोस्तों स्वास्थ और सौंदरी में आपका एक पर फिर से स्वागत हैं आज हम इस वीडियो में बात करेंगे घर पर अधरक का तेल यानि जिंजर ओल बनाने के बारे में बहुत कम लोगों को ही या पता होगा अधरक ना किवल खाने का स्वाद बढ़ाने का काम कर बलकि इसके इस्तमाल से बालों की कई समस्याओं को भी जड़ से खत्म किया जा सकता है जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना अगर आपको लंबे घने और सिल्की बाल चाहिए तो अधरक का इस्तमाल आपके लिए फाइदवन्द होगा अधरक में कई ऐसे पोशक्तत्रों औ किया जाता रहा है अधरक के तिल में मौसूद एंटी आक्जिडेंट और विटामिन सी बालों को घना वो चमंकतार बनाने में मदद करते हैं आज हम इस वीडियो में अधरक का तिल बनाने के बारे में जानेंगे जो शुद होने के साथ-साथ बालों को उचित पोशन देने में मदद करेगा तो फिर अधरक का तिल याने जिंजर ओयल को कैसे त्यार करना है इसके बारे में जाने के लिए बनेर इस वीडियो के साथ जिंजर अल बनाने के लिए हमें चाहिए अधरक का एक छोटा टुकड़ा, पास से छे चम्मच ओलिव ओईल और पास से छे पिस लॉंग जिंजर अल बनाने के लिए सबसे पहले अधरक का एक छोटा टुकड़ा ले ले इसके बाद इसे साफ पानी से अच्छे से धोले चौप कर ले इसके बाद एक कड़ा ही ले और इसमें अद्रक कर टुकड़ा और ओली वाइल डाल दे इसके बाद गैस ओन करके इसे धीमी आज पर पकाएं जब तिल थोड़ी गरब होने लगे तब इसमें 5-6 पिस लॉंग डाल दे लॉंग कई अंटि आक्सिडेंट तत्रों से भरपूर होता है जो बालों की ग्रोथ बढ़ाने में मदद करता है साथी बालों को और समय सफेद होने से भी बचाता है जब यह अच्छे से पक जाए तब गैस बंद करके इसे ठंडा होने के लिए रख दे ठंडा होने के बाद इसे छनी के सहाथा से चान कर किसी बोतल में भर कर रख ले अब यह जिंजर ओल यानि आधरत का तिल उप्योग में लाने के लिए तैयार हो चुका है इसे एक वीक के लिए स्ठोड करकी रखा जा सकता है जिंजर ओल का नियमित इस्तमाल बालों की ग्रोध को तेज कर देता है जिंजर ओल में कई ऐसे पोशक तत्रों पाए जाते हैं जो बालों को दो मुहा होने से रोकता है जिंजर ओयल में मौजूद विटामिन सी बालों को घना बनाने में मदद करता है जिंजर ओयल बालों को संपोर्ण पोशन देता है इसके नियमित इस्तमाल से बाल जड़ने की समस्या जड़ से खत्म हो जाती है जिंजर ओल्स से मसाज करने से स्केल्प के बलड सर्कुलेशन में सुधार होता है साथी बालों की चमक भी बढ़ती है तो फिर आज अपने इस वीडियो में घर पर जिंजर ओल्स यानी अधरक का तिल बनाने की विधी के बारे में जाना आशाय आपको हमारे ये वीडियो अवश्य ही पसंद आया होगा हमारे नए ने स्वास्ति और संदरी समंधी जानकारियो को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्स्राइब कर लें तथा हमारी वीडियो पसंद आई हो तिसे लाइक और शेर जरूर करें ताकि इसी तरह हम नए ने जानकारियो आप तक पहुचाते रहें धन्यवाद